आप देख रहे हैं रास्ट की आवाज हिंदी नी उच्छ लखी सराय जिला से सुजीत कुमार संग रूपेश कुमार की रिपोर्ट मुखिया दीपक सिंग ने कहा कर्तव्य को निभाऊंगा स्वच पंचायत रोजगार पूर्ण पंचायत हो संग्रामपूर शनिवार की दोपहर प्रखण विकास पदाधिकारी विनोट कुमार सिंग, चानन प्रमोग प्रतिनिधी दिनेश यादव, संग्रामपूर मुखिया दीपक सिंग, पंचायत समिती निरंजन पासวान आदी ने संग्रामपूर पंचायत की लोहिया स्वच बिहार अभ्यान के तहत अप्षिष्ट प्रबंधन यूनित का उद्गाटन किया। इस दर्म्यान इन लोगों ने सयुक्त रूप से हरी जंडी दिखाकर अप्षिष्ट पदार्थों को लेकर जाने वाली गाड़ी को हरी जंडी दिखाए। प्रखन विकास पदादिकारी ने बताया कि ये बिहार सरकार की बहुत ही अच्छी स्कीम है जिसके तहत पंचायतों को साफ रखने के साथ ही इन्ही अप्षिष्ट पदार्थों में से उन पदार्थों को चुनकर अलग कर लिया जाएगा जिसे दुबारा रिसाइकल का रन्य वस्तू का निर्मान किया जाएगा इसके लिए संग्रामपुर मुखिया दीपक सिंग ने इसकी तैयारी पूर्जोर की और वॉडों के सहयोग से सफाई कर्मचारी की नियुक्ती भी कर लिया जो बिना किसी विवाद की संपूर्ण हो गया दूसरी और प्रमुक दिदिनेश यादव ने बताया कि पंचायतों के रख रखाव में लोगों की भूमिका एहम होती हैं लोग अगर चाहे तो पंचायत की सफाई उसमें भी गली से लेकर सड़क नाली से लेकर तालाब पोखर की बड़े ही तरीके से कर सकते हैं एक मुखिया ही सब कुछ नहीं होता बलकि मुखिया को पंचायत की जनता को सहयोग करना चाहिए जिससे पंचायत को सुन्दर बनाने में मुखिया कोई कमी ना कर सके खाला कि एक प्रतिनेधी हुने के नाते मैं किसी भी पंचायत की देख रेक, उसकी जानकारी, लोगों की कमी को देखते हुए उससे निप्टाने का काम करता रहता हूँ पंचायत समिती निरंजन पास्वान ने कहा कि पंचायत सुंदर हो सवच हो, ये सबों की मनशा होती हैं मैं सब लोगों से इसे सहयोग के साथ निभाने की बात कहूंगा जो बिना किसी विवाद की संपूर्ण किया जाये जिससे हर तरह की योजना पंचायत को मिल सके और यहां भी लोगों को रोजगार मिल सके पंचायत के मुखिया दीपक सिंग ने बताया कि मैं लोगों का प्रतिनिदी हूँ मैंने हर किसी को आज इस कार्य की शुरुआत के लिए बुलाया लोग विकास की दिशा में जा रहे हैं तो ऐसे में मेरा पंचायत अच्छूता क्यों हो मैंने भी इसे पुरा करने की ठान ली है और जब तक होगा मैं इसे पुरा करने की कोशिश करूंगा क्योंकि लोगों ने पंचायत का मुखिया बना कर मुझे ये दायत्व दिया है